नमस्का दोस्तों एक पर फ्रेसे आपका स्वागत है हमारी इस वीडियो में दोस्तों आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप वाटसअप के द्वारा पासवर्ड प्रोट्रेक्टेड मैसेज़ भीज सकते हैं असान बासा में कहूं तो आप जो मैसेज किसी को भीजेंगे उसे पढ़ने के लिए उस बंदे को पासवर्ड डालना होगा तब ही हो मैसेज पढ़ पाएगा यह कैसे कर सकते हैं आप ब्राउजर को ओपन कर लिए और मैंने कुरूम ओपन कर लिया और आपको एक वेबसाइट ओपन कर दी है जिसका नाम है प्रिवनोट डॉट कॉम प्रिवनोट कॉम जैसे आप ओपन करेंगे कुछ इस तरह से इसका पेरेंस होगा यहां पर जो मैसेज आप भीजना चाहते हो आप यहां पर टाइप कर दीजिए तो हम यहां पर टाइप कर दीते हैं हैलो कि टेक्निकल अब बगब फर्जमपल हमने मैसेज टाइफ किया उसके बाद से नीचे आप आएंगे और सो ऑफशन पर क्लिक करेंगे और यहां पर यहां पर देखी बटन बना है यहां पर यह मेसेज पढ़ने के तुरंट बाद अपने अपद डिलीट हो जाएं सब्सक्राइब गंटे बार डिवीट हो जाए 24 घंटे बाद हो जाए 7 दिन बाद हो जाए तो मैंने इसे बाइक रहने दिया यानि इस मैसेज को जैसी सामने लिवाद पढ़ लेगा वैसे अपने है डिलीत हो जाएगा उसके बाद से आप यहाँ तिक लगाना है डोंट डूंट आस ट्रॉंग दर नोट यानि मैसेज़ डिलीट होने से पहले आपको कोई मैसेज नहीं आए क्योंकि आपने पहले इसे डिफाइन कर दिया है तो मैंने डाल दिया यहां पिलिए हम पासवर्क्रण डाल देते हैं आपको समझाने के लिए मैं एक फर्ग्जांपर पासवर्ण डाल password डाल लिया आप चाहें तो यहां पर email डाल सकते हैं email डालने से जब message destroy हो जाएगा खतम हो जाएगा तो आपके पास confirmation आ चाहें तुझे सकते हैं otherwise कोई बात नहीं है तो हम इतना रहने देते हैं और create note पर क्लिक करते हैं अब आप देखेंगे कि यहां पर एक लिंक जनरेट हो गए इस लिंक पर क्लिक करिए और इस लिंक को जैसे simple आप copy करते हैं वैसे आप copy link text पर क्लिक कर दिए link copy हो चुका है अब हम जाएंगे WhatsApp पर और WhatsApp में हम इसे open करेंगे और जिसको भी आपको message भेज़ता है जैसे मेरे पास मेरा ही दूसरा number है मैं उसे open कर लेता हूं और मैं यह message वहां पर paste करके send कर देता हूं आप ने देखा कि यह message send हो चुका है मेरे दूसरे number पर आप हम दूसरे में दूसरे वाले WhatsApp को open करते हैं जो इसी phone में ही है तो मैं दूसरा WhatsApp open कर लेता हूं जिस पर मुझे message receive हुआ है अब देखेंगे कि message आ चुका है मैंने इसे on किया अब मैं इस message इस link पर click करूंगा तो देखेंगे कि यहां आया और यहां पर पासवर्ट मुझे मांग रहा है जो कि मैंने वहां पर डाला था यहां रिसीवर जो message को पढ़ेगा उसे पासवर्ट यहां डालना पड़ेगा तो मैंने 123456 डाला था एंड प्रॉसेस करता हूं मैं उसके बार आप देख सकते हैं लिखा हुआ है है लो टेक्निकल बग बग यहीं मैंने लिखा था जी यहीं लिखा था अब यह नोट यानि जो message है डिस्ट्राय हो जाएगा खतम हो कि नोट डिस्ट्राय यानि मैसेज डिलीट हो चुका है क्योंकि उसके मैंने परमिसा लगाई थी कि मैसेज पढ़ने के तुरंत बाद डिलीट हो जाए तो यह बता रहा है कि मैसेज डिलीट हो चुका है आप दीख सकते हैं तो आप बड़ी आसानी से इस तरीके से WhatsApp पे मैस स्ट्राय भी हो जाएगा तो अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो दोस्तों समझ में आई हो तो इस वीडियो को लाइक और से जरूर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेजिएगा क्यों कि मैं अपने चैनल पर डेली इस तरह के टिप्स और टिक्स बताता रहता हूं मिलूगा फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर रहें बाय दोस्तों